पाकिस्तान में जल्दी ही पीएसएल होने वाला है, जैसे इंडिया में आईपीएल होता है, अगर आपको नहीं पता है तो पाकिस्तान में पीएसएल होता है। अब ये आप लोग सभी जानते हैं कि भाई भारत के आईपीएल में कहीं से कहीं तक भी पाकिस्तानी खिलाड़ियों को एंट्री नहीं रहती, उनकी एंट्री पूरी तरीके से बैन रहती है। अब ये पाकिस्तानी जो कि किसी ना किसी तरीके से भारत को कॉपी करने में लगे रहते हैं, अब वो इस मामले में भी भारत को कॉपी कर रहे हैं। जी हाँ, वो अब बात कर रहे हैं कि भैया जो अफगानिस्तानी खिलाड़ी हैं उनको पीएसएल में शामिल ना किया जाए। क्यों? क्योंकि भैया इन लोगों ने 2023 वर्ल्ड कप के दौरान पाकिस्तान को लेकर काफी कुछ बातें कही थी। दरअसल अफगानिस्तान के बल्लेबाज इब्राहिम जरदान ने बयान दिया था कि भाई ये जो जीत है, ये जो आईपीएल, ये जो मैन ऑफ the match की ट्रॉफी है, ये मैं डेडिकेट कर रहा हूं हमारे उन अफगान भाइयों के लिए जिनको कि पाकिस्तान से धक्के मारकर वापस उनके देश भेजा जा रहा है। ये सब बातें चल रही थी। दरअसल पाकिस्तान में कई लाख रिफ्यूजी रहते हैं, अफगानिस्तानी रिफ्यूजी, जो कि अलग अलग लड़ाइयों के दौरान भागकर पाकिस्तान पहुंच गए थे और फिर उन्होंने वहीं पर रहना शुरू कर दिया। माना यह भी जाता है कि अफगानिस्तान को क्रिकेट भी पाकिस्तान से ही मिला है। ऐसे ही रिफ्यूजी कैंप्स में क्रिकेट खेला जाता था और फिर ऐसे ही क्रिकेट धीरे धीरे अफगानिस्तान भी पहुंच गया। तो ऐसे इब्राहिम इब्राहिम जरदान ने यह बयान दिया था कि भाई जो खिलाड़ी हैं अपना ये डेडिकेट कर रहे हैं उन सभी अफगान भाइयों को। अब अगर आप इस सिचुएशन को थोड़ा सा भी समझने की कोशिश करें तो जैसे पाकिस्तान के खिलाड़ियों ने वर्ल्ड कप के दौरान फिलिस्तीन में सपोर्ट किया था, क्योंकि आ, ये जो पाकिस्तान के खिलाड़ी हैं उनको अपना मानते हैं, वो है बात। और ऐसे ही अफगानिस्तान के लोगों ने अफगानिस्तान के लोगों को सपोर्ट किया क्योंकि वो तो खुद है ही ना अफगानी। अब ऐसे में यही चीज को हवाला देते हुए कई सारे पाकिस्तान क्रिकेट के जो फैंस हैं, और शर्म की बात ये कुछ एक एक्सपर्ट्स भी ये बात मानते हैं कि भाई अफगानिस्तानियों को सबक सिखाने का इससे अच्छा तरीका नहीं मिलेगा, इनको पीएसएल ड्राफ्ट में हमको शामिल करना ही नहीं चाहिए। हालांकि ऐसा नहीं है कि अफगानिस्तानी खिलाड़ी सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान सुपर लीग में ही खेलते हैं, अफगानिस्तानी खिलाड़ी दुनिया भर की कई सारी लीग्स में भी खेलते हैं और आईपीएल में भी खेलते हैं। तो मुझको ऐसा लगता नहीं है कि इनको बहुत ज्यादा बड़ा झटका लगेगा अगर इनको पीएसएल में शामिल नहीं किया जाता है तो। लेकिन मुद्दा आ जाता है कि आप किन ग्राउंड्स के ऊपर अफगानिस्तान के खिलाड़ियों को बैन करने की बात कर रहे हो। दरअसल पाकिस्तान की एक बहुत बुरी आदत है कि वो अपने आप को हर चीज में भारत के साथ कंपेयर करता है, जोड़ता है या खुद की तुलना करता है, जैसा कि हम लोग बात करते ही। और क्योंकि भारत बॉस बना बैठा हुआ है और पाकिस्तान कहीं पर बिल्कुल ऐसे ही कतर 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 करता रहता है, तो वो भी कहीं ना कहीं चाहता है कि भैया मैं ही बॉस बनूं। तो अंधों में काना राजा, आपने कहावत सुनी होगी, वही उसी पथ पर चलते हुए पाकिस्तान चाह रहा है कि जो छोटे देश हैं क्रिकेट खेलने वाले उनके ऊपर हम चढ़ के बैठ जाएं। इसीलिए आपने देखा होगा कि नेपाल हो गया, मंगोलिया हो गया, मंगोलिया हाँ मंगोलिया भी ले लो, मंगोलिया हो गया, आ, इसके बाद नामीबिया हो गया, जिम्बाब्वे हो गया, इन सब देशों के साथ ही कुछ ज्यादा ही क्रिकेट खेलते हैं। क्यों? जिससे कि ये बोल सके कि देखो हम तुम्हें खेलने का मौका दे रहे हैं, जबकि आप बैक ऑफ the stage की बात यह है कि ये लोग खुद अपने स्टैट सुधारने में लगे रहते हैं। खैर, लेकिन मुद्दा यहाँ पर यही है कि ये क्या करते हैं कि उन देशों के ऊपर चढ़ के बैठने की कोशिश करते हैं। लेकिन अफगानिस्तान अब काफी बदल चुकी है, काफी आगे बढ़ चुकी है। ये कनाडा, नीदरलैंड, इन टीमों की तरह नहीं है कि एक आध बार अच्छा खेल गए और फिर उसके बाद बात खत्म। अफगानिस्तान ने लगातार अपने आप को आगे बढ़ाने का काम किया है, लगातार जुझारूपन दिखाया है और आज के तारीख में बहुत अच्छी टीम बन के उभरी है। करीब चार मैच की वर्ल्ड कप में जीते थे और बड़ी बड़ी टीमों को हराया था, विश्व चैंपियंस को इन्होंने हरा कर ही मैच जीते थे। तो यहाँ पर यह बात कहना कि नहीं अफगानिस्तान खिलाड़ियों को पीएसएल में ना खिलाने से इनको बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा, मुझे नहीं लगता कि ऐसा कुछ बहुत बड़ा नुकसान होगा। हाँ, टेंट पड़ेगा, नुकसान जरूर होगा अफगानिस्तान खिलाड़ियों का, लेकिन ऐसा नहीं है कि इतना बड़ा हो जाएगा कि बस पूछिए मत, क्योंकि अफगानिस्तानी खिलाड़ी काफी टैलेंटेड है और दुनिया भर में जहां पर भी लीग चलती है वहां पर उनकी डिमांड रहती ही है। सबसे बड़ी बात तो ये रहती है कि उनके साथ अवेलेबिलिटी की दिक्कत नहीं, तो इसीलिए वो लोग हमेशा ही वही मतलब फर्स्ट चॉइस रहते हैं। रही बात पाकिस्तान क्रिकेट की, तो देखिए पाकिस्तान क्रिकेट इस समय काफी बड़े टर्मोइल से गुजर रहा है। दरअसल आ, उनके कुछ बड़े खिलाड़ियों में काफी कुछ कॉन्फ्लिक्ट्स की बातें निकलकर सामने आ रही है। अभी हाल ही में इमाद वसीम ने रिटायरमेंट ले लिया, सिर्फ और सिर्फ ये जो क्रिकेट लीग्स वगैरह होती है उनमें पैसा बनाने के लिए, और कुछ ऐसा ही सूरत हाल इस समय हारिस रऊफ के साथ भी होता हुआ दिखाई दे रहा है। तो पाकिस्तान इस समय अपने क्रिकेट बोर्ड को, अपने क्रिकेटर्स को काफी ज्यादा डिसिप्लिन और सख्त करने के ऊपर काम कर रहा है। ऐसे में अगर अफगानिस्तान खिलाड़ियों के साथ कुछ भी होता है तो ऑब्वियस सी बात है एक बहुत गलत मैसेज जाएगा, क्योंकि आप देखिए ये लोग भले इंडिया को खुद से कंपेयर कर रहे हैं और बोल रहे हो कि भाई इंडिया भी तो पाकिस्तानियों को नहीं खिलाता है, लेकिन आप देखिए कि इंडिया और पाकिस्तान के बीच में रिलेशंस किस जड़ तक जा चुके हैं। 2025 में पाकिस्तान में चैंपियंस ट्रॉफी होनी है और उसके 2025 में होने की संभावना के ऊपर बादल सिर्फ इसीलिए मंडरा रहे हैं क्योंकि भारत शायद जाने से मना कर दे। तो कहां भारत है और कहां पाकिस्तान है, मतलब समझ में ही नहीं आ रहा इन लोगों को, बस खुद को कंपेयर करने में लगे हुए हैं। अगर मेरी बात समझे तो मैं तो बस ये चाहूंगा कि अफगानिस्तानी खिलाड़ियों के लोग खिलाएं। क्यों? क्योंकि उससे इन्हीं लोगों को फायदा होता है, किसी और को नुकसान तो नहीं है, लेकिन हाँ फायदा इन्हीं लोगों को होगा, ये बात तय है। और सबसे बड़ी बात, आप अगर एक क्रिकेटिंग नेशन के रूप में अपने आप को बड़ा दिखाना चाहते हो तो एटलीस्ट आपको कुछ एग्जाम्पल्स सेट करने पड़ेंगे जो कि आपके फेवर में जाए। और एग्जाम्पल्स आप तभी सेट कर पाओगे जब आप कुछ चीजें इस तरीके की शो करोगे कि आपको दिखाने के लिए रहे कि नहीं भैया देखो हमने इतना अच्छा काम किया है। अगर आप सोच रहे हो कि नहीं खिलाड़ियों को ना खिलाकर या ऐसा करके हम लोग बहुत अच्छा काम कर लेंगे, तो शायद आप नहीं कर पाओगे। आप भारत की अगर बात करते हो कि भारत भी पाकिस्तानियों को नहीं खिलाता, तो भारत की सिचुएशन काफी अलग है। पाकिस्तान बार बार हमारे ऊपर आतंकी हमला हमला करता रहता है और चीजों में कभी भी सुधार की गुंजाइश छोड़ता ही नहीं, बस इसीलिए बार बार भारत का हाथ बढ़ाने के बावजूद भी पाकिस्तान ने बार बार हाथ के ऊपर ही काटा है। मोदी साहब के बारे में कई चीजें बोली जाती हैं पाकिस्तान में कि मोदी साहब बिल्कुल भी सपोर्टिव नहीं है, लेकिन शायद आपको ध्यान ना हो तो बता दूं कि नवाज शरीफ जी के टेन्योर के दौरान माननीय नरेंद्र मोदी जी ने काफी कोशिश करी थी उनके साथ मिलकर चीजों को आगे बढ़ाने की, लेकिन पाकिस्तान में ही कई सारे लोग हैं जो चाहते ही नहीं अमन शांति बनी रहे, तो फिर क्या कर सकते हैं। उसके बाद गवर्नमेंट जो भी आई वो इतनी ज्यादा इंस्टेबल थी कि उनको खुद ही नहीं पता था कि वो टिकने वाले हैं कि नहीं टिकने वाले। तो चीजें if and but में बहुत ज्यादा हैं, लेकिन अगर आपने अफगानिस्तान खिलाड़ियों को पीएसएल से हटा दिया तो ये समझ लो कि आपकी जो छिछलेदार पूरी दुनिया में होनी है ना, उसके जिम्मेवार भी फिर आप ही होंगे। क्या कहना है आप लोगों का मेरे बारे में, इस वीडियो के बारे में कमेंट करके जरूर बताइएगा। मेरे इस वीडियो के फिलहाल जय हिंद।